हाय एवरीवन एंड नमस्कार सभी को। This is Priman classes channel. आप सभी को Priman Classes में स्वागत है। आज मैं आप लोग को WBJEE 2022 WBJEE West Bengal Joint Entrance Examination Board exam ने एग्जाम 2022 का बी बी टेक और फार्मेसी और एग्रीकल्चर का जो एग्ज़ाम होगा 2022 में, उसका application form, online application form start हो चुका है। आप application form submission for WBJEE 2020 sorry बाईस has been started, 2022 has been started। ठीक है, तो मैं सारा प्रोसेस यहाँ पे बताऊंगा कि WBJEE 2022 का आप Application form भरें कैसे। ठीक है, वो मैं पूरे वीडियो में आपको डिटेल बताने जा रहा हूँ, कहाँ से लॉगिन करना वो भी मैं बताता हूँ। तो आपको कैसे भरना है, देखिए ये लिंक है, अप्लाई फॉर WBJEE 2022, last date जो है 10 जनवरी 2022 है, 6 बजे संध्या तक। ठीक है, उस समय तक आप भर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप कैसे Application form को भरें, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। उसके बाद मैं अप्लाई फॉर WBJEE 2022 पे क्लिक करके मैं दिखाऊंगा सारा डिटेल। ठीक है, आप प्लीज़ वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे और समझ लें, भरने से पहले कहीं गलती ना कर दें। ठीक है, तो चलिए आप बने रहे वीडियो तक। तो यहाँ पे हम जानते हैं procedure for submission of application form, payment of examination fee. ठीक है, कि Application form का सबमिशन का प्रोसीड्यूर जानेंगे, पेमेंट ऑफ एग्जामिनेशन फी जानेंगे। तो registration, the candidate will enter personal details such as name, father's name, mother's name, date of birth, gender, identification type and number, present and permanent address, mobile number, email ID, etc। ये Registration में आपको दिखाएंगे, ये आपको भरना है। उसके बाद candidates must be careful while entering name, father's name, mother's name, date of birth, gender and domicile. This information can not be change, edited, modified under any circumstances. बोल रहा है कि आप जो इंटर करोगे name, father's name, mother's name और डेट ऑफ बर्थ और जेंडर एंड डोमिसाइल जो आप ये डालोगे, भरोगे, वो बहुत केयरफुली से भरे ना, उसको चेंज किया जाएगा ना एडिटेड किया जाएगा, मॉडिफाइड किया जाएगा, कोई भी आप लगा लो इसका चेंज नहीं होगा। ठीक है, तो इसको केयरफुली से भरना है। तो then the candidates has to create password, choose security question, answer, review and submit the registration. उसके बाद क्या कि फिर उतना भरने के बाद आपको क्रिएट पासवर्ड करने का आएगा, अपना पासवर्ड से अपने सुविधा अनुसार रख सकते हैं। फिर अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो उसके लिए एक आपका क्वेश्चन रहेगा, सिक्योरिटी क्वेश्चन, और फिर आंसर रिव्यू करने का ऑप्शन रहेगा। उसके बाद सबमिट करना होगा Registration को। फिर उसके बाद डी नंबर में बोलता है कि an application number will be generated, will be appear on the screen, also SMS, email will be send to the candidates. बोल रहा है कि कोई भी एप्लीकेशन नंबर जो उसके बाद एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा वो आपका स्क्रीन में भी दिखेगा, ईमेल और जो मोबाइल नंबर दोगे उस पर आपका मैसेज भी चला जाएगा।
ठीक है, एप्लीकेशन नंबर। उसके बाद बोल रहा है कि candidate must remember his her application number, password and security question and answer. If the candidate forgets the password, बोला कि कैंडिडेट्स को पासवर्ड और ये एप्लीकेशन नंबर और सिक्योरिटी क्वेश्चन आंसर जो डालोगे वो याद रखना चाहिए। अगर याद नहीं रहता है पासवर्ड तो ही सी फॉरगेट पासवर्ड जाके फिर अपना एप्लीकेशन न्यू पासवर्ड बना सकते हो, ठीक है। उसके बाद बोलता है it is not possible for any person agency to change edit input any information without knowing the password. बिना पासवर्ड के आप कुछ नहीं कर सकते हो, ठीक है। Hence candidates must not share their password with anybody. Password को शेयर नहीं करने बोल रहा है कि दूसरे के दूसरे के साथ। फिर बोल रहा है कि the board will not be responsible for any change resulting from sharing divulging bulging of the password. अगर आप पासवर्ड चेंज कर देते हो, शेयर कर देते हो, ठीक है, उसके बाद कुछ भी चेंज होता है आपका एप्लीकेशन फॉर्म में, ठीक है, तो वो बोर्ड जिम्मेवार नहीं होगा। Application at this stage the candidate need to fill up, application में फिर आपको need to fill up various information such as domicile, domicile आपको भरना होगा, कैटेगरी भरना होगा, PWD status, family income status, religion, nationality और एकेडमिक डिटेल्स, ये सब आपको एप्लीकेशन पे भरना होगा। If the candidate has also applied for JEE main 2022, he she need to enter JEE main application number. तो अभी तो एप्लीकेशन नंबर भरा है, स्टार्ट नहीं हुआ तो ये आपका शायद नहीं होगा। Thereafter the candidates need to choose zones of examination in order of फिर his or choice and submit the application. फिर उसके बाद क्या होगा कि उसके बाद उनको एग्जामिनेशन सेंटर को चूज करना है अपने नजदीकी के हिसाब से, ठीक। उसके बाद क्या करना है कि upload the image, upload the image. The candidates is required to upload JPG और JPEG image of his recent colour photograph. वो कितना का होना चाहिए साइज, 10 केबी से लेकर 200 केबी के बीच में। सिग्नेचर होना चाहिए 4 केबी से बीच, 4 से 30 केबी के बीच में। If any documents, certificate, marksheet etc is to be uploaded, it must be in PDF format. वो पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए और 50 से लेकर 300 केबी तक होना चाहिए। All documents are to be uploaded uploaded in one go, एक बार में ही सारा अपलोड करना है डॉक्यूमेंट्स को, ठीक है। पेमेंट फी, उसके बाद आपको पेमेंट करना है, पेमेंट का ऑप्शन रहेगा the examination fee can be paid by net banking. अगर जनरल है, general BC one, sorry general को, जनरल कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये है और OBC A, OBC B, SC, ST के लिए वो चार सौ रुपये है, ठीक है। प्लस आपका जो बैंक सर्विस चार्ज लगेगा वो देना होगा, ठीक है। उसके बाद बोलता है कि TFW candidates availing the concession will have to upload respective certificate informant. अगर आप ये सब में कोई है तो आपको चार, ये आपका इसका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, न एक कैंसिल हो जाएगा। The fee once paid is not refundable, और जो आप काउंसलिंग फी भरोगे वो आपका रिफंडेबल नहीं होगा। सॉरी, काउंसलिंग फी नहीं, एप्लीकेशन फी जो होगा वो आपका नॉन रिफंडेबल है। कंफर्मेशन पेज जब तक आप डाउनलोड नहीं करते हैं तब तक आपका application not complete until the confirmation page is generated. जब तक आप कंफर्मेशन पेज नहीं जनरेट करते हो तब तक आपका एप्लीकेशन कंप्लीट नहीं माना जाएगा, ठीक है।
ये समझ में आ गया। उसके बाद बोल रहा है कि name, father's name, mother's name, gender, domicile, date of birth, ये आपको सुधारने का मौका नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो और मैं आपको एग्जामिनेशन सेंटर दिखा देता हूँ। तो ये district wise list of examination zone for WBJEE 2022, ये आप डिस्ट्रिक्ट वाइज अपना देख सकते हैं कि कौन है। अगर आप वही स्टेट का जो आपको नज़दीक पड़े वो आप सेंटर चूज कर लेना पहला, ठीक है। WBJEE के जो अगर वेस्ट बंगाल के ही कैंडिडेट हैं तो वो अपने नज़दीकी का चूज करोगे अपना सेंटर, एग्जामिनेशन सेंटर, ये आपका एग्जामिनेशन सेंटर है। और अगर और कुछ ये आपका नज़दीक की, ठीक है, चुनना है, इसमें आप देख लीजिए सेंटर अपना। और अदर स्टेट में सिर्फ असम सिलचर में दिया गया है और त्रिपुरा अगरतला में दिया गया है centre, examination centre WBJEE 2022 का, ठीक है। Candidate from West Bengal, Assam and Tripura must select any three zones from the above list in the order of their preference. मतलब कि कैंडिडेट अगर वेस्ट बंगाल के हैं, असम के हैं, त्रिपुरा के हैं, तो ये थ्री जोन्स ऊपर में जो दिया गया है, दिखाए हैं अभी आपको एग्जाम सेंटर, उसमें कोई थ्री अपना प्रेफरेंस चूज कर सकते हैं। और उसके बाद ये तीनों छोड़ के बाकी जो अदर स्टेट के हैं वो अपना, जैसे झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश के हैं अगर वो कैंडिडेट्स, तो वो ये एग्जामिनेशन सेंटर में आप नीचे वाला जो दिया गया है देख रहे हैं, ये थ्री जोन्स आप अपना सुविधा अनुसार चूज कर सकते हो, ठीक है। ये अपने सुविधा अनुसार चूज कर सकते हो और एग्जाम के लिए प्रीपेड सेंटर अपना सुविधा अनुसार दे सकते हैं। ये समझ में आ गया एग्जामिनेशन सेंटर किसको क्या देना है, ठीक है। आप चलिए चलते हैं examination registration application form fill up में। यहाँ से एप्लीकेशन फॉर WBJEE 2020 पे क्या करना है, क्लिक करना है, क्लिक करते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, ये केयरफुली आप पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद बोला गया है यहाँ पे कि अगर देखिए registration candidate, application number, password, security pin, security pin, अगर आप न्यू Registration कर चुके हैं, अगर नहीं किए हैं, पहली बार करने जा रहे हैं, तो आपको जाना है न्यू कैंडिडेट Registration पे क्या करना है, क्लिक करना है। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, न्यू कैंडिडेट Registration पे क्लिक किए। उसके बाद ये आपका कि जो ये एप्लीकेशन फ़ी आपका 500 जनरल के लिए है, S C, S T, O B C A, O B C B के लिए आपका 400 है टी, ठीक है। उसके बाद कैंडिडेट्स की अलाउड नहीं करना है इसमें पहले, in case of multiple application all application will be rejected, ठीक है। Those registered in tenth twelfth standard examination, ये आप अपने पढ़ लेना। उसके बाद क्या करना, लास्ट में आपको यहाँ पे I agree का ऑप्शन है, I agree का इस पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद सबमिट हो जाएगा। उसके बाद ए I agree का फॉर्म, आई एग्री किए, उसके बाद Registration फॉर्म आएगा, इसे खुलेगा। उसमें candidates, candidates name, mother's name, father's name, देखिए date of birth, identification type, passport क्या दे रहे हैं, identification, Aadhaar card, school ID card, ration card क्या दे रहे हैं आपको, ठीक है, वो आप चूज कर लीजिएगा, ठीक। उसके बाद आपको फिर आइडेंटिटी नंबर, आधार कार्ड का नंबर या वोटर आईडी का नंबर जो दे रहे हैं, जेंडर, इसके बाद ए आपको देने के बाद उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे I S C code India का है, मोबाइल नंबर देना है, यहाँ पे ईमेल आईडी देना है, agree to use for send update and notification, ठीक है। Choose your password, password choose करना है, कंफर्म पासवर्ड। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी पिन जो दिख रहा है वो, उसको क्या करना है, सबमिट सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपको फिर ये हो जाएगा, उस बाद एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा। इस सबमिट भरने के बाद आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा। एप्लीकेशन नंबर वो स्क्रीन पे दिख जाएगा या आपका एसएमएस से चला जाएगा या ईमेल से चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको तो पासवर्ड पता है। फिर उसके बाद आपको लॉगिन या इसी में के साथ आप क्या कर सकते हो, उसके बाद डिटेल्स भरना है। फिर क्या आप ट्वेल्व मार्कशीट वगैरह, फिर उसके बाद आपका ये डेट, ये आपका सिग्नेचर, ये सिग्नेचर फोटो अपलोड करना है, ठीक है। ये मैं पहले बता चुका हूँ, वो आपको करना है। उसके बाद आपको सब फिर सबमिट करने के बाद पेमेंट का ऑप्शन आएगा। फिर पेमेंट करने के बाद आप कंफर्मेशन पेज डाउनलोड करोगे। किन्हीं को किसी तरह का कोई भी डाउट हो इससे रिलेटेड तो बेझिझक आप कमेंट करके या व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, वहां से आप मैसेज करके पूछ सकते हो। उसके बाद आप कंफर्मेशन पेज डाउनलोड कर लेना और कंफर्म कर लेना कि मैं, उसके बाद एडिटिंग का ऑप्शन आएगा बाद, ठीक है। दस जनवरी तक लास्ट है आपका एप्लीकेशन फॉर्म भरने का WBJEE 2021 का, ठीक है, ठीक। और आप अच्छे से एप्लीकेशन फॉर्म को भरो अच्छे से, ठीक है। सबसे पहले वीडियो देखो, उसके बाद आप एप्लीकेशन फॉर्म भरना स्टार्ट करो, ठीक। उसके बाद किसी को किसी तरह का कोई भी डाउट हो तो बेशक आप कमेंट करके पूछ सकते हो या व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप मैसेज कर सकते हो, ठीक है। और प्लीज़ ये वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें और आप अगर किन्हीं, ठीक है, और शेयर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे इस तरह का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। Thank.